L R C L R C L R C जब बात भविष्य की होती है फिर तो lrc की बात करनी बनती है। तो जैसे कि पता होगा आप लोगों का lrc का यहाँ पे रिजल्ट आ चुका है। एंड जितने भी मेरे ऑडियंस है मैक्सिमम लोग btech कहीं से ना कहीं से कर रहे हो या करने वाले हो, तो सभी के साथ ये वीडियो शेयर होने वाली है। क्योंकि इस वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट जो डार्क साइड है lrc की, जो शायद आपको किसी ने अभी तक नहीं बताया होगा, उसके ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं। तो मेरे साथ यहाँ पे हैं विकास, और हम लोग काफ़ी सारा टॉपिक पे बात करेंगे जो lrc से रिलेटेड होगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, आपको lrc से रिलेटेड हर एक डाउट और हर एक जो क्वेश्चन क्वेरी आ सकती थी, जो मेरे से पहले से भी काफ़ी लोग पूछे जा रहे थे कि भैया lrc हमको जब करें या btech को कंटिन्यू करें, btech करना मेरे लिए सही रहेगा या lrc जब करना कंटिन्यू होगा, क्या सही डिसीजन रहेगा। और एक पर्टिकुलर एक कोई बंदा है जो lrc का जॉब करना चाहेगा या btech अभी तैयारी कर रहा है उसका करे, इस पे काफ़ी लोगों का दिक्कत होने वाली है। क्योंकि आप एक सही तरीका से निर्णय लेना अभी के लिए आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो सभी का तो जॉब होना पॉसिबल नहीं है, रिजल्ट आ गया है एक अलग मैटर है, तो उस मैटर पे भी हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होना रहेगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देख के जाना और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फाइनली हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर डिस्कशन को कंटिन्यू करते हैं। तो विकास, सबसे पहला आपसे क्वेश्चन कि क्या लगता है lrc का जो रिजल्ट हुआ है, ठीक है, और जो यहाँ पे सीट हैं, क्या लगता है कि बहुत सारा डिफरेंट है ना, मतलब दो गुना तीन गुना रिजल्ट ज़्यादा दिया है, तो आपको क्या लगता है कि सारे लोग का यहाँ पे होना पॉसिबल है क्या?
जी। हाँ, हाँ। नहीं, मेरे ख्याल से देखिए बिल्कुल नहीं होने वाला है, क्योंकि जो दिया गया है रिजल्ट वो तीन गुना ढाई गुना स्टूडेंट को दिया गया है, तो कैसे होगा इसमें? वैकेंसी तो हम लोगों के पास बहुत लिमिट मात्रा में है, लगभग आठ से दस हज़ार के आसपास वैकेंसी बताई जा रही है और उतना ही है, तो आगे और जो कैंडिडेट हैं उनको कैसे मिलेगी?
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, लेकिन जैसे मैंने भी नोटिफिकेशन में एक चीज़ पढ़ा था और कई सारे ग्रुप में भी डिस्कस किया था, तो मैं भी कभी कभी ग्रुप देख लेता हूँ तो रैंडम पता चल जाता है मेरे को। बाय the way मैं कोई रिसर्च वगैरह नहीं किया था, तो मैंने भी सुना है कि जो रिजल्ट है ना वो शायद दो गुना ज़्यादा या तीन गुना ज़्यादा कुछ करके दिया गया है, और ऐसा बताया जा रहा है कि कुछ लोगों को वेटिंग लिस्ट में डाला जाएगा, जो कि आगे की रिक्रूटमेंट या किसी का रिटायरमेंट या किसी का ज्वाइनिंग के बाद भी कोई लीव करता है, ठीक है, तो उस टाइम पे उसकी ज्वाइनिंग की जा सके, तो जिसकी वजह से वेटिंग लिस्ट भी दिया जाएगा, जिसकी वजह से कुछ यहाँ पे जो है रिजल्ट ज़्यादा चढ़ा बढ़ा के दिए गए हैं, जितना रिक्रूटमेंट का पोस्ट है, जितना सीट है, उससे ज़्यादा ही दिया गया है। तो उसमें कोई खुशी वाली बात नहीं है। और मुझे जहाँ तक लगता है जितने लोग भी btech कर रहे हैं सभी लोगों का एक ही डाउट आ रहा है कि भाई मैं btech छोड़ दूँ या lrc का जॉब कर लूँ, तो इसके पे आप क्या बोलना चाहेंगे?
देखिए मेरे विचार से जो अभी फ़िलहाल btech में अभी फर्स्ट ईयर में हैं वो एडमिशन करा लिए हैं, तो कोशिश करें कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा लें, ठीक।
ठीक है। अच्छा, वैसे जो lrc का जो तैयारी नहीं किए थे या किए थे वो अलग बात है, रिजल्ट हो गया है, कुछ लोग फर्स्ट ईयर में हो, कुछ लोग सेकंड ईयर में होंगे, जैसे आपने बोला फर्स्ट ईयर में, लेकिन मैक्सिमम बच्चे जो है ना वो सेकंड ईयर में जाते हैं, क्योंकि डिप्लोमा करके सेकंड ईयर में जाते हैं।
और अगर हम्म, जी।
एंड कुछ लोग ऐसा नहीं है कि फर्स्ट ईयर में जाते हैं, फर्स्ट ईयर में भी जाते हैं। जो लोग B C C L E नहीं निकाल पाते हैं तो वो आपका बेसिकली यहाँ पे फर्स्ट ईयर में भी एडमिशन लेते हैं, जे डबल ई वाला जो एग्ज़ाम होता है उसको दे करके।
जी। हाँ, हाँ, हाँ।
तो वैसे भी ऑडियंस जो कि जे डबल ई दे करके BTech के फर्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन लिया, वो लोग भी के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना, ठीक है।
जी, बिल्कुल।
बाकी आप आगे क्या करना चाहेंगे?
हाँ, तो ये कहना चाह रहे थे यही कि आप लोग कोशिश कीजिए कि मतलब आगे की पढ़ाई कंटिन्यू करें, क्योंकि एक होता है ना, एक आप छोटा सा मात्रा पे आप अगर ये क्या है कि एक छोटा सा जॉब है जो कि हम लोग जहाँ तक मतलब है संविदा पे है, तो अगर आप उससे आप अगर चाहते हैं कि आगे बढ़ें आगे करें तो इसके लिए आपको BTech तो करनी पड़ेगी, क्योंकि
हाँ, जैसे कि मैंने भी सुना है कि अगर आपको बेस्ट चाहिए तो बेटर छोड़ना पड़ेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। आज के सिनेरियो में बता दूं कि lrc जब आपको कितना देगा अमाउंट, कितना सैलरी है इसका, अट्ठाईस हज़ार या तीस हज़ार?
लगभग अट्ठाईस से तीस हज़ार।
तीस हज़ार शायद, I think इकतीस हज़ार रुपया है कुल मिला करके, जो अलाउंस वगैरह मिलते हैं, जो आपका लैपटॉप वगैरह का खर्चा वगैरह जोड़ करके इकतीस हज़ार के अराउंड पड़ेगा।
कंप्यूटर
सोच के देखो, आपकी अगर ड्रीम सबसे बड़ी है, जो यूपीएससी करना चाहता है, जो बीपीएससी करना चाहते हैं, जो गेट निकालना चाहते हैं, जो ईएससी करना चाहते हैं, जो एकदम अच्छे लेवल की प्रोफेशनल जॉब करना चाहते हैं, एकदम क्वालिटी वाला जॉब करना चाहते हैं, तो भाई आपको बेस्ट पाने के लिए बेटर छोड़ना पड़ेगा। एक चीज़ का ध्यान रखें। दूसरी बात, मतलब जो लोग पूछ रहे थे कि BTech करूं या मतलब lrc का जॉब वगैरह करूँ, मैं क्लियर कट बताना चाहूँगा आपको। देखिए, एक चीज़ यहाँ पे मैटर करती है, अगर आप फाइनेंशियली आपके घर से सपोर्ट है, आपको बोला जा रहा है कि आप पढ़ो, आपको लगता है कि मेरे घर में उतना सपोर्टिव लोग हैं जो मेरे जॉब से, मेरे पैसा से उम्मीद नहीं रखते हैं, बट मेरे लाइफ से इंपॉर्टेंट रखते हैं, मेरी अपनी खुद की वैल्यू ब्रांड बनानी है, मेरे को अपने एक अचीवमेंट ड्रीम जॉब चाहिए जो कि एक परमानेंट जॉब होगी। हो सकता है आज आप जेई के लिए BTech को छोड़ोगे, क्या पता कल आप BTech कंप्लीट करके एई बन जाओगे, तो उससे ज़्यादा ही पोस्ट और ज़्यादा ही सैलरी पे आप जाओगे, तो वो इंपॉर्टेंट रखते हैं। तो सोच समझ के डिसीजन लेना काफ़ी डिफिकल्ट होगा आपके लिए सिचुएशन कि जॉब करो lrc का या फिर आपका BTech कंटिन्यू करो। हालांकि अभी पूरा कंप्लीट प्रोसेस नहीं हुआ है, अभी ऑन the process है lrc का जॉब। अभी तो आपका डीवी के लिए बुलाया गया है, डीवी के बाद से आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा, ज्वाइनिंग दिया जाएगा, काफ़ी सारा प्रोसेस अभी इन द प्रोसेस है अभी चीज़ें को, ठीक है।
होना भी बात। जी बिल्कुल।
तो वो चीज़ क्लियर हो गया विकास। अच्छा विकास, मैं आपसे एक चीज़ चाहूँगा, जो चीज़ है यहाँ पे, जैसे कि मैंने देखा है कि जो लोग भी यहाँ पे सैलरी की उम्मीद करते हैं, ठीक है, क्या लगता है आपको सैलरी इतना से ज़िंदगी कट जाएगा या सैलरी कुछ कम नहीं लग रहा है आपको, या मतलब लगता है कि थोड़ा सा और पढ़ ले, परमानेंट जॉब के पीछे भागे तो ज़्यादा बेटर होगा। ये कॉन्ट्रैक्ट वेक्टर के मतलब वैकेंसी है, तो भाई चलो ये भी ठीक है। जिनको फाइनेंशियली अगर दिक्कत है ना भाई, मैं कहूँगा आँख बंद करो, lrc में रिजल्ट हुआ है ज्वाइन कर लेना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, डीवी भी सब कुछ कराओ, कोई दिक्कत नहीं है। बट फाइनेंशियली आपको लगता है कि हम स्ट्रॉन्ग हैं, मेरे पास उतना कैपेबिलिटी है, लीव करो यार, अभी तो लाइफ शुरू हुई है, इससे बढ़िया बढ़िया वैकेंसी आएगी, बढ़िया बढ़िया चीज़। आप देखो, मैं बता दूँ आपका, आप lrc भी छोड़ सकते हो अगर आपको फाइनेंशियली सपोर्ट है घर से, तो अगर ड्रीम आपका बड़ा है तो, तो फिर BTech करो, कंटिन्यू करो, आगे और भी चीज़ें हो जाएंगी। लेकिन साथ साथ ध्यान रखना, आपको फाइनेंशियली अगर वीक हो, फाइनेंशियली आपको ज़रूरत है, तो फिर BTech को अभी छोड़ देना ही सही रहेगा आपके लिए। आपको अपना जो फैमिली है या जो इनकम है उसको आपको चूज करना ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। तो विकास आप बताओ, सैलरी जो है वो परफेक्ट है, मतलब उतना काम चलेगा आपको? आज का कंपटीशन पता है आपको, आज की लेवल पता है किस तरीके से खर्चा होगी, कितने का मार्केट में किसी भी प्रोडक्ट की कितना कीमत आ चुकी है। तो क्या लगता है इतना सैलरी सही है या थोड़ा सा और बढ़ना चाहिए था?
देखिए, सैलरी को लेकर ऐसी हो गई है कि अभी सिचुएशन के अनुसार हम लोगों को तीस हज़ार इकतीस हज़ार बहुत ही कम होती है, ठीक ना? क्योंकि आप कहीं भी जा रहे हैं, जो आप खर्च जो है बहुत ही बढ़ गई है आफ्टर कोरोना, क्योंकि कोरोना के बाद जो हम लोगों का जो मार्केट बढ़ा है बहुत ही तेज़ी से बढ़ा है, ठीक ना?
हम्म, हम्म, हम्म।
तो इस वजह से हम लोग को लगता है कि आप तीस हज़ार इकतीस हज़ार या पैंतीस हज़ार के पीछे अगर अभी आप भागते हैं बीस साल पच्चीस बाईस साल की उम्र में, तो आने वाले समय में आप लोगों को फाइनेंशियली बहुत ही क्रिटिकल हो जाएगा, ठीक ना?
अच्छा, एक चीज़ मैं आपको और चीज़ भी याद दिला दूँ कि यहाँ पे एक चीज़ सबसे बड़ी पॉजिटिव पॉइंट पता है क्या है? जो लोग अभी BTech कर रहे हैं ना, पता है आपको क्या सबसे बेस्ट चीज़ है?
जी।
जो लोग BTech कर रहे हैं ना, वहाँ पे एक चीज़ खासियत है, वो ये है ना कि जैसे मान लो कि अभी जैसे कि मैंने आपको थोड़ा देर पहले ही बोला ना कि जो रिजल्ट है वो कहीं ना कहीं दो तीन गुना ज़्यादा दी गई है, तो जो सीट है उतना तो लिमिटेड है, उतना बढ़ना है नहीं।
क्या? जी। नहीं।
तो जितने लोगों का यहाँ पे BTech में एडमिशन हो रखा है और वो कहीं ना कहीं थोड़ा कम नंबर लेके आए हैं, रैंक वैंक थोड़ा कम है, परसेंटाइल वगैरह थोड़ा कम बना है, तो फिर आपके लिए एकदम बढ़िया अपॉर्चुनिटी है। आप कुछ नहीं करो तो BTech तो कंटिन्यू करो ना। आज आप lrc के लिए, जेई के लिए जो भी पोस्ट होगा उसके लिए आप मरे जा रहे हो, कल को BTech हो जाएगा तो आप और बेस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो आपको टेंशन लेने की तो कोई बात ही नहीं है। तो जो लोग भी BTech कर रहे हो ना भाई, आपके पास प्लस पॉइंट है कि कुछ नहीं करो तो कम से कम BTech कर रहे हो, आपको बेस्ट टाइम नहीं दे रहे हो अपना। जो लोग बैठे हैं कुछ नहीं कर रहे थे, BTech का एंट्रेंस का तैयारी नहीं किया, BTech में नहीं हुआ, उनको तकलीफ होगी कि भाई मगर मैं lrc नहीं ज्वाइन किया या मेरा रैंक कम आया है तो फिर मेरा नहीं होगा, तो फिर मेरे को और कंपटीशन फाइट करना पड़ेगा, है कि नहीं बात बताइए।
जी हाँ, बिल्कुल सही बात है। इस पे एकदम मतलब आप लोगों के पास एक प्लस पॉइंट है, BTech वाले अभी जो BTech कर रहे हैं उनके लिए तो एक प्लस पॉइंट है ही, क्योंकि आप लोग ऐसे क्या है जो अभी डिप्लोमा कर लिए हैं और वो खाली बैठे हुए हैं, तो उनकी अपेक्षा आप लोगों के पास एक प्लस पॉइंट है।
हम्म।
आप लोग निराश नहीं होइए, आप लोग मस्त आराम से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाइए, उसके बाद का जो भी प्रोसेस होगा, क्योंकि अब बिहार का तो है ही ये चीज़ कि जॉब अब पहले मतलब रिजल्ट देगा, फिर उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराएगा, फिर क्या करेगा कुछ नहीं पता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए आप लोग क्या कीजिए, आराम से, शांति से और सही तरीके से आप लोग आगे बढ़िए।
हम्म। बिल्कुल। और साथ में पता है आपको एक चीज़ और मैं बताऊं जो इंटरेस्टिंग है, शायद कि ये डार्क होगा हम लोगों के लिए, पता है आपको एक चीज़ और है कि जो लोग भी lrc ज्वाइन कर लेंगे, हालांकि मैं सिगरेट शेयर कर रहा हूँ, कुछ लोग इसको सुन के और इसको मतलब, मतलब इसको पॉजिटिव में मिलेंगे, हालांकि ये जो फैक्ट बात है जो मेरे दिमाग के अंदर चल रही है, डार्क यही है।
क्या? हाँ। हाँ।
पता है आपको जो लोग lrc ज्वाइन कर लेंगे तकरीबन आठ हज़ार के आसपास ज्वाइन करेंगे, और आठ हज़ार के आसपास कैंडिडेट ज्वाइन कर लेंगे तो ऑलमोस्ट आप इतना तो मान के चलते हैं ना कि आठ हज़ार स्टूडेंट जो है वो कहीं ना कहीं जॉब में चले जाएंगे, तो उनके पास पढ़ने की जो क्षमता है या पढ़ने की जो ड्यूरेशन है, जो समय है वो कम हो जाएगा।
लगभग। जी।
वो पढ़ेंगे कम, जॉब में जो थोड़ा ज़्यादा बिजी रहेंगे, कितनों भी अपने आप को मोटिवेट करके पढ़ेंगे तो दो तीन से चार घंटे डेली पढ़ेंगे, लेकिन जिन लोगों का सिलेक्शन नहीं हो पाएगा ना भाई, टेंशन नहीं लेना आप लोग भी।
मैक्सिमम।
पता है आपके पास प्लस पॉइंट क्या है भाई, अभी btsc आने वाली है आगे, पता है ना आपको, पीएचडी आने वाली है भाई, इस सब वैकेंसी भी इससे बेहतर है।
जी हाँ।
तो btsc में सोचो कि आपका अगर तैयारी अच्छा रहेगा, जो लोग lrc में भी जॉब करेंगे भाई उनके पास कम समय रहेगा, जॉब भी करना होगा, पढ़ना भी होगा, तो उनके पास कम टाइम बचेगा, तो वो कहीं ना कहीं क्या करेंगे, कम पढ़ेंगे।
सही बात। प्लस पॉइंट
और जो लोग अभी lrc में सिलेक्शन नहीं हो पाएगा भाई दुखी मत होना, आगे btsc आई उसको क्रैक कर लोगे तो भाई उससे बेहतर है ना, है कि नहीं? मलाई मार के एकदम है ना।
बहुत एकदम है ही भाई, अभी तो कुछ दिन पहले आया
आज अभी ती, तीस इकतीस हज़ार के लिए मर रहे हो यार, वहाँ छप्पन हज़ार देखा।
छप्पन हजार देगा। और पता है, और इसका जो एक बार कुछ आया भी था कि इसको दहेज में जो है ना तीस से पैंतीस लाख दिया जाता है बिहार जेई का।
अच्छा मतलब एक चीज़ मैंने भी देखा था व्हाट्सएप को नहीं, वो
हाँ। व्हाट्सएप की, अरे पेपर में आया था अभी हाल पे, हिंदुस्तान पेपर।
पेपर में मैंने कोई व्हाट्सएप पे देखा था।
हाँ, व्हाट्सएप ग्रुप पे फैला हुआ था ना, तो पेपर वाला क्या किया उसको भी छाप दिया, वहाँ पे देखे थे।
अच्छा क्या मतलब सारे दूल्हे का लिस्ट दिया था ना, क्या क्या था, जेई का कितना था?
हाँ दिया हुआ था। जेई का लगभग तीस से पैंतीस लाख था।
अरे भाई हालांकि दहेज लेना और देना दोनों ही गलत है, बट जो ट्रेडिशन है जो एक मार्केट में चल रहे थे उस पर हम डिस्कस कर रहे हैं, हालांकि इसको प्रमोट नहीं कर रहे हैं।
समझ रहे हो? गलत है लेकिन अब नहीं किया यार,
जब ले मतलब क्या बोलते हैं उसको, दहेज लेना और देना दोनों ही अपराध है, है ना कि नहीं?
दहेज कानूनन अपराध है।
आप जॉब आपका जेई में हो जाता जॉब, आप बताओ ले हो कि नहीं, पैसा लोगे कि नहीं?
बिल नहीं देखिए ऐसा है कि मैं अगर मेरा दिल से बता रहे हैं, अगर फाइनेंशियली कंडीशन मेरा बहुत अच्छा, क्योंकि जेई एक अच्छा अपने आप में पद है, अगर मेरा हो जाता नहीं नहीं लेंगे बिल्कुल, क्योंकि हम याद रहेगा इसलिए कि हम अकेले हैं घर में, मैं हम हैं और बस हम अकेले हैं, ठीक ना, तो इस वजह से मेरा फाइनेंशियल कंडीशन ठीक है बस।
दिल से बताना, दिल से। तो लोगे तुम जब ले ले वीडियो में याद रहेगा। भाई बस दहेज नहीं लेना ना, जो भी जो भी ये लड़की वीडियो देख रही होगी ना तुमको तुमको तो पकड़ ली भाई, फ्री में शादी हो रहा है।
नहीं बिल्कुल नहीं, अरे बहुत गलत चीज़ है। ठीक है। हाँ तो देखा जाएगा, वो ठीक है, वो एक है, एक उम्र के बाद वो भी सोचा जाएगा।
हाँ लेकिन मैं भी मानता हूँ इस बात को, अगर जॉब अब हो जाए ठीक है, फाइनेंशियली अगर पैसा वगैरह आ रहा है भाई, दहेज लेके कितना दिन जियोगे, कितना दिन जियोगे दहेज वगैरह।
क्या वही ना, अरे क्यों क्यों वो नहीं था, हम लोग चल रहे हैं आगे, देखते हैं हम लोग।
हालांकि हम लोग का टॉपिक वो नहीं था, इतना फनी बात, चलो ठीक है। अगला क्वेश्चन होगा कि आपको क्या लगता है कि आपको क्या लगता है कि लास्ट लास्ट तक आपको क्या करना चाहिए था? जैसे कि अभी जो लोग अभी सिलेक्शन हो रहा है भाई ठीक ठाक वो हैप्पी हो जाएंगे थोड़ा सा, लेकिन जिनको सिलेक्शन नहीं हुआ भाई, सिलेक्शन तो बहुत लोगों का नहीं होने वाला है, जैसे कि आप मैंने डिस्कस भी करा है, वो सारे लोगों को पता होगा, मुझे बताने को उतना खास नीड नहीं है। तो बाकी जो लोग बच जाएंगे उनके लिए आप क्या सोच रहे हो कि वो लोग कैसे अपने टाइम को मैनेज करेंगे और कैसे अपने आप को मोटिवेट, पता है ना आपको एक चीज़, आपका दोस्त का हो जाता है सिलेक्शन, ठीक है ना, आपका नहीं होता है, तो दुख इस बात का नहीं होता है कि दोस्त का मेरा नहीं हुआ, दुख इस बात का सारा दोस्त का हो गया मेरा नहीं हुआ।
हम्म। उसका
साथ पढ़ते थे, साथ घूमते थे, साथ कॉलेज में रहते, सब कुछ करते थे साथ में, एकदम बेस्ट वाला कंडीशन, वो कमाएगा और हम अभी अभी अपने खुद में लगाया जा रहा है कि पढ़ रहे हैं, अभी हम कुर्सी टेबल बैठ कर रात और दिन एक करके पढ़ेंगे और वो पैसा कमा रहा है भाई, तो दुख तो रहेगा।
सही बात, ऐसे बैठे रहे।
तो उस दुख को कैसे ओवरकम कर सके जिनका सिलेक्शन नहीं होगा? क्योंकि मैं जो वीडियो बना रहा हूँ ना, बेसिकली मेरा मोटिव ये है कि इसके पीछे का डार्क साइड क्या है।
हाँ।
अब देखो ये सब तो डार्क है, कोई डिस्कस नहीं करेगा ये सब चीज़ें, कोई आपको मोटिवेट नहीं करेगा, थोड़ा गाइड नहीं करेगा, भाई इंपॉर्टेंट है ये सब चीज़ डिस्कस करना। पता है यहाँ पे जो मेंटल प्रेशर पड़ता है ना, वो भी बहुत मायने रखता है।
हाँ।
पता है आपको आजकल इतना स्ट्रेस भी, आप पता है गूगल पे जाकर सर्च कर लेना, बहुत लोग डिप्रेस्ड होकर मर रहे हैं, बहुत लोग टेंशन में फ्रस्ट्रेशन में रखते हैं आपको।
बहुत बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। अरे अभी जो आया था हैप्पीनेस हैप्पीनेस इंडेक्स में हम लोग 126 नंबर पे हैं।
अच्छा इंडिया का रैंक, चलो एक आपका जीके भी तैयार हो गया।
हाँ इंडिया का रैंक तैयार हो गया।
तो हम लोग समझिए कि कहाँ 126 नंबर, देश के 126 नंबर के पायदान पे हैं। तो इसलिए समझ रहे हैं आप लोग जितना शांति से हो और हाँ अब आराम से द, जो आपका रूम है उसका दरवाज़ा लगा के मस्त पढ़ाई कीजिए। BTSC आएगा, PHED आने वाला है, SSC JE तो हर साल दे रहा है, RRB JE तो लाखों लाख में देगा।
आर आर बी जे अभी आने वाला है।
तो आप लोग मस्त आराम से दरवाज़ा बंद करके मस्त पढ़ें और आगे बढ़ें।
चलो एकदम मस्त है।
जी बिल्कुल।
तो ठीक है, ये वीडियो को आज तक यहीं पे एंड करेंगे। एंड फाइनली हम थोड़ा सा एक कंक्लूज देना चाहेंगे। देखिए भाई, आपको डिप्रेशन नहीं होना, जिनका सिलेक्शन हो रहा है होने दो। आप BTech करो, आपके पास कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं, आप कंटिन्यू अपना BTech को जर्नी को करो, कोई तकलीफ नहीं, आपके लिए बेस्ट और अपॉर्चुनिटी आएंगी जो BTech वाले को मिलेंगी ही, क्योंकि आप एक पदान जेई के पोस्ट से आगे तक आपके पास डिग्री रहेगा तो कहने के आप बेस्ट चीज़ों को कर ही जाओगे। आज नहीं तो कल लग ही जाना है। जब भाई जब सबको जॉब के लिए ही पढ़ रहे हो तो आज नहीं तो कल लग ही जाएगा। तो डीमोटिवेट नहीं होना है, ठीक ना, ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है। जितने लोग सिलेक्शन हो रहा है भाई बेस्ट विशेष कि सभी लोग जॉब करें। एंड कंग्रेचुलेसन जितना लोगों का सिलेक्शन हुआ, हालांकि पहले होना चाहिए बट कोई नहीं, ठीक है। बाकी जैसे भी होगा आप लोगों का जो भी कमेंट आएगा उस पर हम लोग वीडियो बनाएंगे। फाइनली ये वीडियो मैं सोचा नहीं था बनाऊंगा, बट लोगों का कमेंट आ रहा था, कुछ चल रहा था ऐसा जो LRC versus BTech का पेयरिंग क्या करे, जॉब छोड़ना है या जॉब करना है या BTech करना है या क्या करे, कन्फ्यूजन काफ़ी लोगों का था। तो वो मैंने आपको यहाँ पे मौखिक तौर पे डिस्कशन करके हम दोनों ने बात करने की कोशिश करें। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आएगा। जाते जाते आप अपने ऑडियंस के लिए क्या कहना चाहोगे?
बस आप लोग तैयारी अच्छे से करें। हो, अरे हो सकता है lrc नहीं हो, लेकिन आने वाला भविष्य आप लोगों के लिए बहुत अच्छा हो जाएगा। बस लगे रहें, दम लगा के र-, लगे रहें।
चलो ऑल the best सभी को, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।